तो हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel success tuition cksir पर, और मैं हूं चंद्रफूल सर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर के आया हूं शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस, यानी कि लघुउत्तरीय प्रश्न को। तो चलिए दोस्तों, आज जो है बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन होने वाला है। तो इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि दोस्तों यदि अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को लाल बटन को दबा के ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको फ़ायदा ये मिलेगा कि जब, जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा और उस वीडियो को आप सबसे पहले देख सकेंगे। तो चलिए आज का जो प्रश्न है दोस्तों स्टार्ट करते हैं। इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए लाल बटन को दबा करके। तो देखिए जो प्रश्न कहता है यहाँ पर फर्स्ट जो प्रश्न है दोस्तों, यानी लघुत्तरीय प्रश्न लेकर के आए हैं, कहता है कि y बराबर cos y, ध्यान देंगे y बराबर cos into cos into दिया हुआ है root under root under sine x ये दिया हुआ है, यानी y बराबर दिया हुआ है y बराबर cos root under sine x। इसका कहता है कि dy by D x ज्ञात करें, यानी तो कहता है dy by D x क्या होगा, ये दोस्तों पूछ रहा है। तो इसमें क्या होगा, हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले कि इसमें x के सापेक्ष अवकलन करते हैं। दोस्तों ये डीसी पूछ रहा है, डिफरेंशिएशन पूछ रहा है, तो x के सापेक्ष हम लोग डीसी करते हैं। तो लिखेंगे x के सापेक्ष सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर तो क्या हो जाएगा dy by d x equal to d cos root sine x sine x और बटा नीचे क्या लिखेंगे दोस्तों, मैं यहाँ पे आप ध्यान देंगे, पहले कॉस का करेंगे तो कॉस को यानी कि जिसका अवकलन करेंगे उसको बंद करेंगे और जो भी बचेगा उसको नीचे लिखेंगे, यानी d के साथ, तो d root under sine x बचेगा और इसे पुनः ऊपर लेकर के जाएंगे तो क्या होगा रूट साइन एक्स बटा, अब देखिए अब रूट का अवकलन होता है तो रूट को बंद करेंगे तो रूट को बंद करेंगे तो क्या बचेगा साइन एक्स, तो नीचे क्या होगा डी साइन एक्स, और पुनः ऊपर ले जाएंगे डी साइन एक्स को साइन एक्स, अब साइन को बंद करेंगे तो केवल एक्स बचेगा तो नीचे हो जाएगा डी एक्स, यानी कि हम लोग तब तक ऊपर नीचे करते रहते हैं जब तक हमें डी एक्स ना मिल जाए। अब क्या हो जाएगा तो d y by d x equal to cos का होता है अवकलन माइनस साइन, तो minus sine root under sine x into root का अवकलन होता है वन बटा रूट अंडर साइन एक्स, और यहाँ पे टू होता है, यानी वन बटा two root under sine x into sine का अवकलन जो होता है कॉस एक्स होता है। दोस्तों यहाँ देख रहे हैं कि रूट साइन एक्स है परंतु ये एंगल में है, कटेगा नहीं। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो d y by d x equal to minus ऊपर के ऊपर से गुना कर दीजिए तो क्या हो जाएगा cos x into sine root sine x बटा नीचे गुना हो जाएगा, क्या हो जाएगा रूट साइन एक्स। यही दोस्तों आपका आंसर आ गया। तो बिल्कुल आसान है, हर एक सवालों का जवाब आप देंगे। तो इस वीडियो में शुरू से अंत तक दोस्तों बने रहे। नेक्स्ट कहता है कि d y by d x निकालें। नेक्स्ट जो प्रश्न कह रहा है कि d y by d x निकालें। चलिए इसे आप नोट कर लिए होंगे। देखिए तो y बराबर पहले दिया हुआ है d y by d x equal to what, यदि यदि कंडीशन दिया हुआ है y बराबर रूट साइन एक्स, y बराबर रूट साइन एक्स। चलिए तो हम लोग इसको करेंगे x के सापेक्ष डीसी करेंगे, यानी जिसके सापेक्ष करते हैं उसको नीचे रखते हैं। तो d y by d x बराबर d root under sine x बटा देखिए डी। अब सबसे पहले रूट का होता है तो जिसका हम लोग अवकलन करेंगे उसको बंद करेंगे और बाकी सबको नीचे डी के साथ लिखेंगे। यानी देखिए रूट का अवकलन करेंगे तो बचेगा क्या, साइन एक्स। और पुनः ऊपर ले करके जाएंगे और तब तक ऐसा करेंगे जब तक नीचे डी एक्स ना मिले। तो यहाँ पे साइन का होगा तो क्या बचेगा एक्स, तो नीचे डी एक्स हो जाएगा, आ गया नीचे डी एक्स। अब इसे छोड़ देंगे। अब इसका जो हो जाएगा अवकलन, यानी कि रूट का क्या होता है वन बटा two root sine x into sine का क्या होता है अवकलन कॉस एक्स। तो इसका जो आंसर आ गया यानी d y by d x बराबर हमें जो आंसर मिला यानी कॉस एक्स बटा टू रूट साइन एक्स। यही दोस्तों आपका आंसर हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये सब आपको समझ में आ रहा होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और देखते हैं कि नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न इंटीग्रेशन से है। तो इंटीग्रेशन से देखिए एक बहुत अच्छा प्रश्न आया है, कहता है कि कॉट एक्स, दोस्तों cot square x d x, यानी cot square x d x का समाकलन पूछ रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे कि इसका समाकलन तो होता नहीं है, तो नहीं होता है तो सबसे पहले इसे हम लोग सूत्र पर लेकर के जाएंगे। तो कौन सा सूत्र भाई, तो आपको पता होगा क्या होता है कि कॉस स्क्वायर एक्स यानी cosec square x minus cot square x बराबर वन होता है। अब हम लोग क्या करेंगे, वन होता है। अब ये कॉट स्क्वायर एक्स को हम लोग ले जाएंगे आर एच एस में और वन को एल एच एस में लेकर के आएंगे, तो क्या हो जाएगा cosec square x minus one, और ये माइनस में है तो जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी कॉट स्क्वायर एक्स, यानी कॉट स्क्वायर एक्स के जगह पर हम लोग लिख सकते हैं cosec square x minus one. तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग वही लिखे देंगे, तो यानी कि देखिए तो क्या हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर एक्स, यानी cosec square x minus one, और ये हो जाएगा डी एक्स। अब हम लोग दोनों को अलग अलग समाकलन कर देंगे, तो cosec square x d x minus d x. अब क्या होगा, तो कॉसेक स्क्वायर एक्स का आपको समाकलन पता होगा कि माइनस कॉट एक्स होता है, माइनस कॉट एक्स होता है और माइनस डी एक्स। तो डी एक्स का समाकलन क्या होता है, एक्स होता है, और प्लस में एक कांस्टेंट हम लोग के या सी दे देते हैं, यही आपका आंसर आ गया। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। तो नेक्स्ट जो प्रश्न है कहता है, नेक्स्ट प्रश्न कहता है ये भी इंटीग्रेशन से है, यानी one plus root under one plus sine two x d x दे दिया। इसका पूछ रहा है कि इसका समाकलन क्या होगा। तो देखिए बहुत सिंपल है इसका समाकलन करना। वन के जगह पर दोस्तों हम लोग लिख सकते हैं, सबसे पहले रूट अंडर है तो रूट अंडर हम लोग लिख देते हैं। देखिए वन के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, sine square x plus cos square x, क्योंकि sine square x plus cos square x का मान वन होता है, ये आप टेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे प्लस है तो प्लस, अब साइन टू एक्स को हम लोग लिख सकते हैं two sine x into cos x, चूंकि ये सूत्र होता है साइन टू थीटा बराबर two sine theta into cos theta, यहाँ एक्स है तो यहाँ एक्स एक्स हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि a square plus b square plus two a b, तो ये फॉर्मूला होता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर, तो ए के जगह पे साइन है और बी के जगह पे कॉस है, तो इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, यानी ये पूरा के बराबर हम लोग लिख सकते हैं sine x plus cos x का होल स्क्वायर। दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्क्वायर से रूट कट जाएगा, तो यानी हमें अब समाकलन केवल करना है sine x plus cos x का, और ये हो जाएगा डी एक्स। ये डी एक्स डी एक्स छूट रहा था, ये हो गया। अब इसका क्या हो जाएगा, दोनों को अलग अलग अब समाकलन कर देंगे, तो दोस्तों बहुत ही सिंपल हो गया, डी एक्स प्लस यहाँ क्या हो जाएगा कॉस एक्स डी एक्स। तो अब आपको पता होगा कि साइन एक्स का समाकलन क्या होता है, तो minus cos x plus cos x का क्या होता है साइन एक्स, और एक प्लस में के या सी कांस्टेंट लिख देते हैं। अब इसको इस रूप में ना लिख करके ये प्लस को आगे और इसको पीछे भी लिख सकते हैं, जैसे देखिए यानी साइन एक्स को प्लस है तो साइन एक्स को आगे लिख दे सकता है, और माइनस ये कॉस एक्स है तो इसको बीच में कर देगा और प्लस में के, तो इस रूप में भी लिख सकते हैं दोस्तों।
तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखते हैं कि जो नेक्स्ट प्रश्न है क्या कह रहा है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट जो प्रश्न है कहता है, ये भी इंटीग्रेशन से है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। ये कहता है जीरो से पाई बाई टू दिया हुआ है cos square x d x, तो इसका इंटीग्रेशन पूछ रहा है, यानी कि इसका समाकलन क्या होगा। तो सबसे पहले कॉस स्क्वायर एक्स का तो समाकलन होता नहीं है, तो आप एक फार्मूला आपको याद होगा, क्या होता है, जीरो से हम लोग पाई बाई टू लिखेंगे और इस स्क्वायर को हम लोग तोड़ेंगे, यानी कि बिना पावर में करेंगे इसको, तो फार्मूला से करेंगे। तो इसका फार्मूला होता है one plus cos two x by two, ये होता है, और इसको हम लोग लिख सकते हैं डी एक्स। अब क्या हो जाएगा, जीरो से pi by two, one by two, one by two अचर है तो बाहर निकाल देंगे, तो क्या बचेगा, one plus cos two x d x, तो वन बाई टू। अब हम लोग दोनों में अलग अलग समाकलन कर देंगे, तो यहाँ डी एक्स होगा, जीरो से पाई बाई टू होगा, और यहाँ पर क्या होगा प्लस, यहाँ पे इसका भी समाकलन कर देंगे, जीरो से pi by two cos two x d x. अब देखिए ये क्या होगा, यहाँ पर one by two D x का समाकलन एक्स होता है और प्लस कॉस का समाकलन क्या होगा, तो कॉस का समाकलन क्या होता है दोस्तों, कॉस का समाकलन साइन टू एक्स, यहाँ देखिए टू एक्स है तो साइन टू एक्स हो गया। और देखिए जब समाकलन करते हैं और अचर में जो यानी सॉरी एंगल में जो भी अचर संख्या होता है उससे भाग हो जाता है, तो यानी कि दो से भाग कर देंगे दोस्तों, दोनों पर लिमिट सेम है इसलिए एक लिमिट हम लोग बैठा देंगे जीरो से पाई बाई टू, क्योंकि अलग अलग बैठाने से हल करने में ज़्यादा लॉन्ग जाएगा, इसीलिए दोनों का लिमिट सेम है, इसीलिए लास्ट में लिमिट बैठा देंगे। अब हम लोग क्या करते हैं, अपर लिमिट यानी अपर वैल्यू को रखते हैं एक्स के जगह पर, तो अपर वैल्यू के रखेंगे तो कितना होगा, एक्स जहाँ है वहाँ पे पाई बाई टू रखना है, तो एक्स के जगह पे pi by two plus sine two into pi by two बटा टू। अब क्या हो जाएगा माइनस, माइनस, अब दोस्तों जीरो रखेंगे तो यहाँ जीरो होगा, और यहाँ देखिए साइन जीरो होगा, साइन जीरो का मान जीरो, तो पीछे वाला जो होगा पूरा टर्म क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि एक्स के जगह पर जीरो और यहाँ भी रखेंगे तो साइन जीरो होगा और साइन जीरो का मान जीरो होता है। अब देखिए तो केवल हमको इसको हल कर लेना है, तो दो से दो कटेगा और साइन पाई यानी साइन पाई का मान शून्य होता है, जीरो होता है, तो one by two, one by two into pi by two plus sine pi का मान जीरो होता है, उसमें हम लोग क्या करेंगे, उसमें दो से भाग देंगे तो ये मिलेगा यानी कि one by two into pi by two, यानी गुना हो जाएगा यहाँ पे, तो क्या मिलेगा हमें पाई बाई फोर। यही दोस्तों आपका आंसर हो गया। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं कि नेक्स्ट जो प्रश्न है।
हो जन्म देती है जो माँ जी से जग कहे, अपनी संतान में प्राण जिसके रहे। हो लोरियां होठों पर सपने बुनती नजर, नींद जो वार दे हंस के हर दुख सहे। ममता के रूप में है प्रभु, आपसे पाया वरदान है। धरती पे रूप माँ बाप का, उस विधाता की पहचान है। ये तो सच है कि भगवान है। चलिए दोस्तों, आते हैं हम लोग टॉपिक पे। तो, तो जो नेक्स्ट प्रश्न कहता है, यदि बहुत अच्छा प्रश्न है, तो पी ए इक्वल टू दिया हुआ है दो बटा पाँच, इसके बाद पी बी, तो पी बी का मान दिया हुआ है तीन बटा पाँच, तीन बटा पाँच, तो P, P A union B बराबर भी दिया हुआ है, पी यूनियन बी बराबर तीन बटा चार, तो कहता है तो पी ए बटा बी बराबर व्हाट और पी इंटू बी बटा ए बराबर व्हाट. दोस्तों ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इसको आप समझेंगे तो इसका फार्मूला क्या होता है पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा। तो इसका फार्मूला होता है पी इंटू ए बटा बी रहेगा, तो इसका फार्मूला होता है P into A intersection B by P. अब देखिए यदि नीचे बी रहे तो यहाँ पी बी हो जाता है, और यदि यहाँ पर ए रहे यानी पी बी बाई ए रहे तो बस ऊपर में इंटरसेक्शन ही होगा, पी ए इंटरसेक्शन बी, और बटा नीचे केवल क्या हो जाएगा, नीचे ए है तो यहाँ क्या हो जाएगा, पी ए हो जाता है, यही सूत्र होता है। तो सबसे पहले देख रहे हैं कि पी ए पी बी और यूनियन का मान दिया हुआ है, तो पहले हमको इंटरसेक्शन का मान ज्ञात करना होगा। तो इसलिए यानी चूंकि हम लोग जानते हैं पी ए यूनियन बी बराबर P A plus P B और क्या होता है minus P A intersection B. अब बताइए इसका मान यूनियन का मान दिया हुआ है तीन बटा चार बराबर पी ए का मान दो बटा पाँच और प्लस पी बी का मान तीन बटा पाँच minus P A intersection B, यही पूछ रहा था। अब क्या करेंगे, इसको हम लोग माइनस में है इधर लेकर के आएंगे प्लस में हो जाएगा, तीन बटा चार को उस साइड लेकर के जाएंगे, यानी P into A intersection B equal to इस देखिए इसका एलसीएम लेंगे तो पाँच होगा और तीन दो पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब ये प्लस में इधर आया तो माइनस में तीन बटा चार। अब पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर क्या मिलेगा, चार पंचे बीस, तो पंचों के बीस हो गया, यानी यहाँ दोस्तों ये वन भी लिख सकते हैं, पाँच पाँच कट जाएगा तो वन लिख सकते हैं। अब देखिए हम लोग बटा वन करके एलसीएम लेंगे तो चार और चार माइनस तीन बराबर चार में से तीन चला जाएगा तो वन बाई फोर, यानी इंटरसेक्शन का मान कितना मिल गया, वन बाई फोर। तो इसलिए, इसलिए पी ए बाई बी बराबर, देखिए सूत्र क्या होता है, पी ए इंटरसेक्शन बी क्या होता है, P A intersection B, P A intersection B बटा पी, बी है तो नीचे बी हो जाता है। देखिए इंटरसेक्शन का मान कितना है, एक बटा चार, तो वन बटा चार ऊपर में, नीचे पी बी है तो पी बी का मान देखिए तो तीन बटा पाँच, तो तीन बटा पाँच हो गया। अब दोस्तों क्या करेंगे, वन बटा फोर ऊपर में है, इसको ऊपर ले जाएंगे तो ये पलट जाएगा, यानी पाँच बटा तीन, तो पाँच बटा चार तिया बारह, यानी पाँच बटा क्या इसका आंसर आएगा, बारह। चलिए पी बी बटा ए पूछ रहा था तो पी बी बाई ए, देखिए पी बी बाई ए पूछ रहा था तो इसका सूत्र होता है P A intersection B by नीचे क्या हो जाएगा पी ए, क्योंकि नीचे है तो इसका मान कितना आया वन बाई फोर बटा पी ए का मान कितना दिया हुआ है दो बटा चार। अब इसको ऊपर ले जाएंगे तो वन बटा फोर गुने ये जगह तो पलट जाएगा, यानी चार बाई टू हो जाएगा, चार चार कट गया तो वन बाई टू, यही आंसर आ गया। चलिए दोस्तों तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सब समझ में आ रहा होगा और बढ़ते हैं आज का जो लास्ट प्रश्न है उसकी ओर। चलिए दोस्तों ये जो प्रश्न है पाँच नंबर में भी कभी-कभी पूछता है और कभी-कभी दो नंबर में भी पूछता है। देखिए बहुत मज़ेदार प्रश्न है और बिल्कुल इजी प्रश्न। देखिए यहाँ से ज़ीरो से है पाई बाई टू और दिया हुआ है रूट अंडर कॉट एक्स बटा root under cot x plus root under tan x. तो इसमें क्या करना है, इसको जो भी प्रश्न दिया हुआ रहेगा उसको आई बराबर मान लेना है इक्वेशन फर्स्ट, और डी एक्स है इसी का इंटीग्रेशन पूछता है। तो अगर इस तरह से रहे यानी जीरो से पाई बाई टू और इस तरह से रहे दोस्तों पूछता है, कई बार पूछा भी है, तो उसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेना है। अब क्या करेंगे, ये इसका जो प्रॉपर्टीज होता है कि जब जीरो से ए तक होता है तो जहाँ जहाँ एक्स होता है वहाँ पे ए माइनस एक्स हो जाता है, यानी जीरो से ए रहता है एफ एक्स डी एक्स रहता है, तो क्या होता है जीरो से A f A minus x D x, ये सूत्र है और इसी पर दोस्तों ये बनेगा। तो देखिए तो यहाँ पर आई बराबर ज़ीरो से पाई बाई टू, अब रूट अंडर जहाँ पर एक्स है वहाँ लिखेंगे pi by two minus x, चूँकि देखिए ए माइनस एक्स होता है, ए माइनस एक्स जहाँ एक्स है वहाँ, तो यहाँ पाई बाई टू है तो एक्स का pi by two minus x होगा, यानी cot into pi by two minus x बटा नीचे होगा root under cot into pi by two minus x और ये प्लस होगा यहाँ पर root under tan into pi by two minus x d x. अब क्या हो जाएगा, आई बराबर जीरो से पाई बाई टू, दोस्तों कॉट इंटू नब्बे घटाओ थीटा बराबर क्या होता है टेन थीटा, तो रूट अंडर हम लोग लिख सकते हैं टेन एक्स और बटा रूट अंडर कॉट इंटू नब्बे घटाओ थीटा बराबर क्या होता है टेन थीटा, तो यहाँ एक्स है तो टेन एक्स हो जाएगा, tan x plus tan into नब्बे घटाओ सॉरी टेन इंटू नब्बे माइनस एक्स बराबर क्या हो जाएगा कॉट एक्स, यानी हो जाएगा कॉट एक्स डी एक्स। जब चेंज कर लेते हैं उसको इक्वेशन हम लोग सेकंड मान लेते हैं। अब क्या करते हैं कि समीकरण फर्स्ट जोड़ सेकंड से, यानी दोनों को जोड़ देते हैं, तो एल एच एस को एल एच एस के साथ जोड़ेंगे तो आई जोड़ आई टू आई होगा और इसमें क्या हो जाएगा जीरो से पाई बाई टू। दोस्तों लिमिट दोनों में सेम है, हम लोग क्या कर लिए कॉमन कर लिए, तो क्या बचेगा इसके पास रूट कॉट एक्स बटा root under cot x plus root tan x और प्लस अब ये लिखें सॉरी ये लिखेंगे, यानी क्या हो जाएगा टेन एक्स का रूट अंडर बटा नीचे क्या हो जाएगा root under tan x plus root under cot x और ये पूरा का होल डी एक्स हो जाएगा। अब देखिए दोनों में हम लोग एलसीएम लेंगे यानी कि हल करेंगे इसको, तो टू आई बराबर क्या मिलेगा जीरो से पाई बाई टू, जब एलसीएम होगा देखिए इसमें भी root tan x plus root cot x root tan x यहाँ एक्स है प्लस रूट कॉट एक्स, तो इसका जो एलसीएम होगा root tan x plus root cot x हो जाएगा। तो ये इससे भाग देंगे तो ये कटेगा तो बचेगा रूट केवल कॉट एक्स, तो रूट कॉट एक्स हो गया प्लस इससे भाग देंगे पूरा कट जाएगा बचेगा ऊपर में रूट टेन एक्स और ये पूरा का क्या हो गया डी एक्स। दोस्तों ये पूरा कट जाएगा क्योंकि ऊपर भी root tan x plus root tan x plus root cot x और नीचे भी root tan x plus root cot x, यानी कि केवल एक्स बच गया, यानी केवल डी एक्स बच गया। तो अब क्या हो जाएगा देखिए यहाँ पर, यानी two I equal to zero से pi by two d x, तो two I equal to d x का समाकलन क्या होता है एक्स, लिमिट है कहाँ से जीरो से पाई बाई टू तक है, तो टू आई बराबर सबसे पहले अपर वैल्यू को रखते हैं, इसके बाद लोअर वैल्यू को रखते हैं। तो पहले पाई बाई टू एक्स के जगह पर रखेंगे, इसके बाद माइनस जीरो होगा, यानी two i equal to pi by two. तो आई बराबर पाई बाई, देखिए यहाँ जो दो गुना में है तो इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, यानी आई का मान पाई बाई फोर मिलेगा। यानी जिस प्रकार देखिए यहाँ पे आई बराबर हम लोग मान लिए थे इतना, और आई बराबर हमें ज्ञात करना था, चूँकि जब इसका समाकलन करेंगे तो आई के बराबर मिलेगा। तो देखिए यहाँ के आई के बराबर हम लोग ज्ञात कर लिए तो पाई बाई फोर मिल गया, तो यही आपका आंसर हो गया। अभी जो मैं आपको जो क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताया उसी पर एक प्रश्न आपको मैं दे रहा हूँ, और उसका जो है आप उसका आंसर हमें कमेंट में बताएंगे। तो देखिए प्रश्न यही है, बहुत ही सिंपल, जस्ट एकदम वही टाइप पे है दोस्तों, यानी जीरो से pi by two root under sine x बटा root under cos x plus root under sine x d x. तो इसी का समाकलन करके बिल्कुल ही उसी पर है, उसी पे आधारित है। तो इसका जो है आप लोग आंसर दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए देखते हैं कि किनका किनका आंसर बिल्कुल सही आता है। तो फिर हम मिलते हैं दोस्तों अगले नए वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही। तो जय हिंद, वंदे मातरम।